लें जनाब, इस लेक्चर के अंदर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है और जो बहुत मेरी पसंदीदा है वो ये है कि बहुत सारे बहुत सारे नहीं बहुत सारे एल्गोरिथम यूज़ करके उनमें से बेस्ट मॉडल सेलेक्ट करना और वो बेस्ट का भी बेस्ट टेस्ट हो, यानी कि इतना ज़बरदस्त मॉडल हो कि एट the end हम उसी के बेस पे आगे चल सकें और हम कह सकें कि हमने सारे मॉडल टेस्ट किए हैं, हमारा ये वाला मॉडल सबसे बेस्ट बैठा है। कल हमने ये चीज़ देखी थी कि हमने पाइपलाइन का मॉडल यूज़ किया and then we compared multiple models, लेकिन आज हम जो चीज़ यूज़ करने वाले हैं वो hyper parameter tuned best model को हम देखेंगे और इस एक लेक्चर के अंदर असाइनमेंट्स भी आपको काफ़ी मिलने वाली हैं। सो मुझे गौर से सुनिएगा, वरना आप थोड़े से भी डिट्रैक्ट हुए या डिस्ट्रैक्ट हुए तो आपका काम समझ गए ना, वो जैसे कहते हैं ना प्रोग्राम तो डैश हो गया। सो वो हम देखते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। राइट, यहाँ पे मेरी स्क्रीन आपके सामने हाजिर है जी। तेईस नंबर हमारी नोटबुक है जो मैं ऑलरेडी आपको अपलोड करके दे दूंगा, so you don't worry about the code. लेकिन जो बेसिक चीज़ है selecting the best model with best hyper parameters, हम उस पर काम करेंगे। कर्नल साहब को यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं and import import pandas as P D, numpy as N P, P L T, हमने मैटप्लॉटलिब का कर लिया, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट ले आए, सीबॉर्न ले आए, लेबल इनकोडर ले आए। यहाँ पे हमने ये वाले एल्गोरिथम लगाने हैं, linear regression, S V R, decision tree regressor, random forest regressor, K nearest neighbour regressor, gradient boost regressor, X G boost regressor. और ये इतने ज़्यादा रिग्रेसर हमने यहाँ पे देखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात रिग्रेसर हमारे पास हैं, यानी कि रिग्रेशन की प्रॉब्लम में हम इन सात में से बेस्ट मॉडल को चूज करेंगे, सातों के सातों को टेस्ट करेंगे, बेस्ट मॉडल को चूज करेंगे based on one of these matrices. जो मैट्रिक्स जो हमारे पास है, mean squared error, mean absolute error and R square score. ठीक है जी। अब हम जो मेथड यूज करेंगे वो ग्रिड सर्च सीवी को भी यूज करेंगे और हम स्टैंडर्ड स्केलर और मिन मैक्स स्केलर को भी ले आए हैं, कॉलम ट्रांसफॉर्मर को भी ले आए हैं और पाइपलाइन को भी ले आए हैं, ताकि हमारा जितना काम हो वो सारे का सारा इन चीज़ों पे डिपेंड होके चले। मैं इनको कंट्रोल एंटर करके रन करता हूँ। एक यहाँ पे तनबीह आपको पहले कर देता हूँ कि ये वाली नोटबुक चला के सीधा रन ऑल ना कीजिएगा। Reason behind that, it takes a lot of time, even hours, अगर आप सही तरीके से मॉडल को ट्यून नहीं करते। वो इतना ज़्यादा टाइम लेगा इन सभी को कंपेयर करने में कि आपको और कोई काम करने नहीं देगा। सो बिलीव मी, पहले सुन लें कि मैं क्या कह रहा हूँ, then it will be helpful for you. यहाँ पे आप क्या करते हैं जी, D F is equal to S N S dot load data set, tips का डेटा हम ले आते हैं। टिप्स का डेटा क्या है जी, कुछ इस तरीके से हमारा टिप्स का डेटा चलता है। मैं यहाँ पे आपको डी एफ डॉट हेड दिखाता हूँ। This is our tips का डेटा, क्योंकि हम रिग्रेशन प्रॉब्लम को देख रहे हैं, हम टिप को यहाँ पे प्रिडिक्ट करने वाले हैं, यानी कि वाई के वेरिएबल के अंदर हमारे पास टिप आएगी। और हमारे जो कॉलम्स के नेम है हम यहाँ पे देख सकते हैं, sorry, D F dot columns, columns D F dot columns को देखते हैं तो ये हमारे कॉलम्स हैं। मैं इस तरीके से कॉलम्स को क्यों लिखता हूँ, then I can actually just copy and paste these things into my data set. So regression task को हम मल्टीप्लीकेशन, मल्टी, डिफरेंट मॉडल्स को चला के रिग्रेशन टास्क के थ्रू इसको चेक करेंगे। सबसे पहला काम, select features and variables, X and Y को हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, राइट। पहला काम हमने एक्स एंड वाई को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने आगे क्या करना है, हमने यहाँ पे एक्स इज वन यानी कि टिप को वाई में कर लिया, बाकी सारे के सारे कॉलम जो हैं वो एक्स में कर लिए। फिर हमने अगला काम किया, लेबल इनकोडर यूज किया, sex, smoker, day and time, सभी को मैंने बारी बारी इनकोड कर लिया। आप फॉर लूप भी यूज कर सकते हैं, it's totally up to you. मुझे ये वाला तरीका भी अच्छा लगता है, दूसरा भी अच्छा लगता है, और गिटहब को पायलट भी इस तरीके से मुझे ज़्यादा हेल्प आउट कर देता है। फिर मैंने यहाँ पे ट्रेन टेस्ट स्प्लिट को यूज़ किया फॉर द फर्स्ट ट्राई और इसको मैंने रन किया, जो एटी ट्वेंटी का हमारा डेटा था वो हमने ले लिया, राइट जी। अब हम क्या करेंगे, अपने जितने भी मॉडल्स को हमने बुलाना है उनको एक मॉडल्स के ऑब्जेक्ट के अंदर सेव करेंगे और उनकी एक डिक्शनरी बनाएंगे, यहाँ पे नेम देंगे और बाद में हम लीनियर रिग्रेशन का मॉडल दे दिया, यहाँ पे नेम दिया एसवीआर का और उसका मॉडल दे दिया। तो इस तरीके से हमने सारे के सारे मॉडल जो हमारे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात मॉडल, दो तीन चार पाँच छः सात मॉडल हमने यहाँ पे दिए। और इन सात के सात मॉडल्स के बाद हमने क्या किया, हमने मॉडल के जो स्कोर्स हैं वो यहाँ पे एम्प्टी लिस्ट के अंदर रख लिए। For names model dot in model items, जो मैंने कल भी आपको समझाया था किस तरीके से काम करता है, जितने भी मॉडल्स हैं इनको बारी बारी फॉर लूप के साथ यहाँ पे ट्रेनिंग एंड टेस्टिंग डेटा पे लगाया और फिर हमने प्रेडिक्शन की, फिर हमने मैट्रिक जो है हमारा मीन एब्सोल्यूट एरर, हमने उसकी बेस पे यहाँ पे मीन एब्सोल्यूट एरर अपना मैट्रिक रखा और अपने मैट्रिक को मॉडल स्कोर्स के अंदर डालते गए। यानी कि ये जो एम्प्टी लिस्ट थी इसके अंदर मीन एब्सोल्यूट एरर हमारी कैलकुलेट होगी, not mean squared error, not mean root mean square error या आर स्क्वायर स्कोर, सिर्फ मीन एब्सोल्यूट एरर, यानी कि ओरिजिनल एब्सोल्यूट एरर जो हमारे पास होगी वो मॉडल के अंदर आ जाएगी, यानी कि सभी के सभी की। फिर हमने क्या किया, आप सेम काम मीन स्क्वायर्ड एरर के साथ भी कर सकते हैं और सेम काम आर स्क्वायर स्कोर के साथ भी, मीन एब्सोल्यूट एरर के साथ भी एंड मैनी अदर थिंग्स के साथ भी। मैंने इसको कमेंट आउट किया जस्ट फॉर द सेक कि मुझे सिर्फ एक मैट्रिक इस वक्त चाहिए, ये मैंने कमेंट आउट करके आपको दे दिया, आपकी मर्जी, आप जितनी मर्जी देर इसे चलाएं और जितने मर्जी कॉलम जो है अपने पास रखते जाएं। फिर मैंने क्या किया, जितने भी मेरे पास मॉडल आ गए उनको मैंने सॉर्ट किया, sorted model dot score model underscore score key is equal to lambda function मैंने यूज किया और रिवर्स फॉल्स कर दिया। इससे क्या हुआ, मेरे पास ये जो मॉडल के स्कोर्स थे ना, उसका जो पहला इंडेक्स था, यानी कि the mean absolute error of SVR is 0.57, 0.67, 0.73, 0.73, 0.78, 0.80 and 0.84. मैंने ये किया कि मैंने इसको डिसेंडिंग ऑर्डर, असेंडिंग ऑर्डर के अंदर सॉर्ट कर लिया। सॉर्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हम इनको प्रिंट कर रहे हैं। जितने भी सॉर्टेड मॉडल से सारे के सारे यहाँ पे फॉर लूप के साथ प्रिंट हो गए। अब अगर आप इसको रन करेंगे, usually you can do this in and it will not take a lot of time. Let's see कितना टाइम लेता है, परसेंट परसेंट टाइम। ये मैंने इसको यहाँ पे रन किया and it took only few seconds, 201 millisecond. और ये सारे के सारे मॉडल रन हुए। सबसे बेस्ट स्कोर आया डिसीजन ट्री रिग्रेसर का, फिर आया एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर का, फिर मेरे पास अच्छा रिजल्ट आया, आ, आ, रैंडम फॉरेस्ट का, फिर मेरे पास आया जनाब ग्रेडियंट बूस्टिंग रिग्रेसर का, फिर so on and so forth. Reason क्या है कि हमारा जो मॉडल है वो ट्यून्ड नहीं है। डिसीजन ट्री रिग्रेसर का अच्छा स्कोर आया, एक्स जी बूस्ट का अच्छा नहीं आया। अगर आप गौर करें तो हमने डेटा को एक ही दफ़ा यहाँ पे स्प्लिट किया हुआ है। सो अगर मैं यहाँ से इसको, अ, एक्स करूँ, यानी कि कट करूँ, और यही ट्रेन टेस्ट स्प्लिट जो है यहाँ पे कर लूँ और रैंडम स्टेट को यहाँ से निकाल दूँ ताकि हमारा बार बार जो डेटा है वो ट्रेन टेस्ट स्प्लिट हो, फिर मैं इसको रन करूँ, then you will see a change. ये मैं इसको रन करता हूँ, देखिएगा यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल एंटर करता हूँ। अब चेक करें, डिसीजन ट्री रिग्रेसर का आपके पास जो मीन एब्सोल्यूट एरर आ रही है वो ज़्यादा आ रही है। अच्छा, अब मुझे बताएं, जो मैंने पहले बात बोली थी, मीन एब्सोल्यूट एरर का ज़्यादा होना क्या ये मॉडल की बेहतरी बताता है या नहीं? मीन एब्सोल्यूट एरर क्या ये मॉडल की बेहतरी बताता है या नहीं? भाई ये एरर है, हमारा बेस्ट मॉडल ये वाला है, S V R support vector regressor, सबसे ऊपर जो आएगा वो सबसे बेस्ट होगा। ये देखें, अब लीनियर रिग्रेशन बेस्ट है, ग्रेडियंट बूस्ट रिग्रेसर बेस्ट है, लीनियर रिग्रेशन सही है। क्यों? क्योंकि हम डेटा को बार बार स्प्लिट कर रहे हैं। यहां से यहां पे हमने रैंडम स्टेट 42 अगर रख दी, अब हमारे जो रिजल्ट आएंगे वो एक ही रहेंगे। लुक, जिसकी एरर सबसे कम है यानी कि 0.57 है, वो सबसे बेस्ट मॉडल है। तो S V R is the best model based on mean absolute error, ठीक है। मीन एब्सोल्यूट एरर की बेस पे एस वी आर सबसे बेस्ट मॉडल है, राइट, ओके। अब मैं एक और काम करता हूं, मैं उसी चीज को यहां पे पेस्ट करता हूं और मैं मीन एब्सोल्यूट एरर की बजाय मैट्रिक जो है अपना वो चेंज करता हूं। यहां पे मैं आर स्क्वायर स्कोर को ले आते हैं, आर स्क्वायर स्कोर को ले लिया, ठीक है। अब आर स्क्वायर स्कोर को हम यहां पे प्रिंट करते हैं, आर स्क्वायर्ड स्कोर, और इसको रन करते हैं। ये है जी आर स्क्वायर स्कोर।
और आर स्क्वायर स्कोर जिसका सबसे ज्यादा होगा वो मॉडल अच्छा होगा, तो एस वी आर ही सबसे ज्यादा है, ठीक है, point five seven R square score है उसका। समझ आ गई बात की? अब डिसीजन ट्री का नेगेटिव में क्यों है, इसकी रीज़न ये होती है कि आपके डेटा के फीचर अक्सर औकात वो पूरे के पूरे डिसीजन ट्री को चला नहीं पा रहे और वो नेगेटिव में चला गया, यानी कि बहुत ही गंदा स्कोर है इसका। सबसे बेस्ट है आपका आर एस वी आर का। और इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से रिवर्स को ट्रू कर देता हूँ, तो ये मेरे पास एस वी आर ऊपर की साइड पे आ गया। So now the best model is S V R, right. अब यही चीज अगर हम किसी और मैट्रिक के साथ करना चाहें, we can do that as well. यहाँ पे मीन एब्सोल्यूट एरर की बजाय हम यहाँ पे मीन स्क्वायर्ड एरर कर लेते हैं, मीन स्क्वायर्ड एरर कर लेते हैं, और इसी मीन स्क्वायर्ड एरर को स्क्वायर्ड एरर फॉर इसको हम लिखते हैं यहाँ पे। अब हमारे पास मीन स्क्वायर्ड एरर सबसे कम एस वी आर की है, सो इसका मतलब S V R still the best one among all these models, सही है। अब इसके बाद सपोर्ट वेक्टर रिग्रेसर के अलावा हम और कौन सा मैट्रिक देख सकते हैं? ऑब्वियसली जब आप मीन स्क्वायर्ड एरर का रूट लेंगे तो वो भी सेम चीज ही देगा, ठीक है। सो अगर मैं N P dot S Q R T, N P dot S Q R T, बल्कि इसको अभी रहने देते हैं, we can only see that यहाँ पे जनाब हमारे पास एस वी आर रिग्रेसर जो है इस तरीके से काम कर रहा है, and now we can see कि जनाब यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव फोर है। इसको हम देख लेंगे बाद में, रूट मीन स्क्वायर एरर को, बट फॉर नाउ क्योंकि जारी बात है उसका स्क्वायर होना है तो उसकी भी रीजन जो है वो सेम ही आनी है और उसका आंसर भी हमारे पास सेम ही रहना है। So we don't need to worry about anything. यहाँ पे अगर आप गौर करें असाइनमेंट के अंदर आपकी छोटी सी असाइनमेंट है कि आपने बेस्ट मॉडल सेलेक्ट करना है और each matrix from above mention results, जहां पे डायमंड्स का डेटा है आपका और डायमंड के डेटा को आपने लोड करके चलाना है। और डायमंड का डेटा कैसे लोड होगा, आप यहाँ पे लिखेंगे diamonds is equal to S N S dot load data set और इसके अंदर डायमंड्स लिखेंगे। आपने इस डेटा सेट पे काम करना है which is very heavy data set. जब आप इस पे काम करेंगे ऊपर वाली मॉडल्स को सिलेक्ट करने में तो आपको समझ आएगी कि किस तरीके से रिग्रेशन का मॉडल सिलेक्ट करना है। यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं। हमने सिर्फ मॉडल्स के नाम दिए थे, हम क्या कर सकते हैं, हम मॉडल्स के साथ उनके पैरामीटर्स भी दे सकते हैं। से फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे गौर की जाए, यहाँ पे लीनियर रिग्रेशन का मॉडल है और उनके पैरामीटर्स भी हैं लिस्ट के साथ, यानी कि कर्नल हम तीनों यूज करेंगे, ये वाले हमारे जनाब और पैरामीटर हो गए, ये भी पैरामीटर हो गए, ये भी पैरामीटर हो गए। तो आप मॉडल्स के पैरामीटर साथ में डिक्शनरी के साथ उसके अंदर एक नेस्टेड डिक्शनरी बना सकते हैं, लाइक दिस वन। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, then it will be easier for you to understand. से फॉर एग्जांपल मैं कर्नल साहब यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ, बल्कि इसको मैं छोटा सा एक कोड बनाता हूँ यहाँ पे और इसको हाइपर पैरामीटर ट्यून्ड के अंदर आपको समझाता हूँ। यहाँ पे मैंने इसे पेस्ट किया, हमारा ये जनाब एस वी आर है और एस वी आर के अंदर मैं सिर्फ ये तीन चीज़ें ही टेस्ट करना चाहता हूँ, कोई गैमा गुमा नहीं करना चाहता टेस्ट। ये वाले तीन चीज़ें बारी बारी इनको हम करेंगे और यहाँ पे मैक्सिमम डेप्थ को हम करेंगे, स्प्लिटर को भी रहने देते हैं डिसीजन ट्री के अंदर, तो इसकी जनाब हम ये वाले तीन पैरामीटर टेस्ट करेंगे। एन एस्टिमेटर यहाँ पे हम हंड्रेड एंड अगले मॉडल के सिर्फ एन एस्टिमेटर को देखेंगे और यहाँ से मैक्सिमम डेप्थ को मैं रिमूव कर देता हूँ just to take into account कि ये बहुत आसानी के साथ हमारे पास चले। ठीक है, अब यहाँ पे गौर करें, ये जो के नियरेस्ट नेबर है यहाँ पे मैंने रेंज दी है ऑफ नेबर्स की, तीन से लेके सौ तक है, लेकिन हर दो के बाद, तो तीन भी चलेगा, पाँच भी चलेगा, सात भी चलेगा, सारे ताकदात चलेंगे अंटिल हंड्रेड। तो ये मैंने एन पी डॉट रेंज दे दी है फॉर के नियरेस्ट नेबर। फिर ग्रेडियंट बूस्ट रिग्रेसर के लिए हम क्या करते हैं, इस चीज़ को यहाँ से रिमूव करते हैं एल एस तक। एन एस्टिमेटर्स जो हैं हमारे उनको हम रख लेते हैं हंड्रेड और ये थाउजेंड भी रिमूव कर देते हैं। फिर हमारे पास आता है जनाब एक्स जी बूस्ट रिग्रेसर, इसको भी हम एन एस्टिमेटर इसके हंड्रेड कर लेते हैं। लर्निंग रेट को मैं यहाँ से रिमूव कर देता हूँ ताकि हमारे पास मॉडल जो है, हमने दो दो पैरामीटर, तीन तीन पैरामीटर हर मॉडल के दे दिए। अब हम वही काम करते हैं, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करते हैं, एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन के ऊपर काम करते हैं और एक्स टेस्ट के ऊपर फिर पाइपलाइन को चेक कर लेंगे, ये हमारे स्कोर्स आ जाएंगे, राइट। अब मैं इसको रन करके देखता हूँ कि हमारा मॉडल हमें क्या कहता है और इसके ऊपर बेसिकली मैं टाइम स्टैम्प लगा देता हूँ, मैजिक कमांड टाइम की। इसे हम रन करते हैं, ये मैंने रन कर दिया। नाउ यू विल सी कि आपके सारे मॉडल जो हैं वो रन कर चुके हैं, क्योंकि मैंने इसको बहुत शॉर्ट डाउन कर दिया था। मैंने सिर्फ दो दो पैरामीटर यूज़ किए। और अगर आप गौर करें लीनियर रिग्रेशन की मीन स्क्वायर्ड एरर ये है, आर स्क्वायर स्कोर ये है, मीन एब्सोल्यूट एरर ये है। फिर ये है जनाब एस वी आर की, ये डिसीजन ट्री की, ये रैंडम फॉरेस्ट की, ये आपके पास के नियरेस्ट रिग्रेसर की, and then there are many other things as well जिनको आप टेक्स्ट एडिटर में जाके भी देख सकते हैं लाइक दिस। ये सारा रिजल्ट है जी आपका, ठीक है। सो अगर टेक्स्ट एडिटर में आपने नहीं देखना है, इसको आप बंद कर सकते हैं और आप इसकी सेटिंग में जाके इसको चेंज भी कर सकते हैं, इस पूरी की पूरी आउटपुट को। सो बेसिकली इसने एक इशारिया समथिंग टाइम लिया है। तो मैं इसको अगर दोबारा से रन करूं, सो इट टुक अराउंड 1.4 सेकेंड्स और ये हमारे पास रिजल्ट आ गया। अब आप क्या कर सकते हैं, वही फॉर लूप चला के आप चेक कर सकते हैं आपके कौन से मॉडल ने बेस्ट आपको पैरामीटर्स दिए और कौन सा मॉडल बेस्ट परफॉर्म किया। अगर मैं मल्टीपल पैरामीटर्स यहाँ पे रन करता हूँ, ये सारे के सारे पैरामीटर्स यहाँ पे रन करता हूँ, it will take a lot of time. मैंने ऑलरेडी रन किए हुए हैं और कुछ गलतियाँ भी इसके अंदर आ जाती हैं, जैसे ये मेरे पास वार्निंग्स आई हैं which I will actually remove. आपने क्या करना है, मैं इसकी सेल की आउटपुट सारी रिमूव कर दी है। आपकी असाइनमेंट ये है, आपने एक काम करना है, how to get the best parameter of each model, write in a for loop and among the code how to get the best model out of it. इसका आपने सोल्यूशन दरियाफ्त करना है, ठीक है। और ऑब्वियसली मैंने नीचे इसको सॉल्व करके अपने पास रखा हुआ है अपने मॉडल को, and if I run this तो मेरे पास ये पूरे का पूरा बेस्ट, अ, मेरे पास जो मॉडल है वो मेरे पास आ जाएगा, but I am going to remove this thing, right. So यहाँ पे अगर मैं इस सोल्यूशन को यहाँ से निकाल दूं, आपने यहाँ पे अपना सोल्यूशन पुट करना है, राइट योर कोड हियर। किस तरह का code, how to get the best parameter of each model, write in the for loop among the code and how to get the best model out of it, ठीक है। यानी कि best model with hyper parameter tuned वो आपने निकालना है। ये मैंने आपको बेसिक कोड दे दिया है, आपने फॉर लूप में ऐसी चेंजेस करनी है कि आपके पास जो बेस्ट मॉडल है वो यहाँ पे आ जाए। सो यहाँ पे आपने अपना कोड लिखना है, ये मैंने यहाँ पे आपको बता दिया, और आपने ये नोटबुक सबमिट करवानी है if you are enrolled in this course. फिर आप प्री प्रोसेसर भी ऐड कर सकते हैं लाइक दिस, और आप इसके अंदर सारी की सारी चीज़ों को बाद में प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। आपने क्या करना है, इसके अंदर एरर फाइंड आउट करनी है कि किस तरीके से ये एरर आपको मिलती है। यहाँ पे ये जो एरर आती है इसको आपने रिमूव करना है। So I will write here find the error, ये आपने यहाँ से एरर फाइंड आउट करनी है। फिर आगे आ जाते हैं क्लासीफायर्स। क्लासीफायर्स को भी यूज़ करने का सेम तरीका है जैसे हमने रिग्रेसर्स को किया है। ये मैंने यहाँ पे आपको रन करके दिया है, लेकिन मैं आउटपुट को यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ जस्ट फॉर द सेक कि आप इस पर काम करें। और आप अगर इसको रन करते हैं then it will be running fine. For example like this, ये मैंने रन किया है तो मेरे पास, अ, इटरेशंस और ये सब कुछ यहाँ पे वार्निंग्स आ रही हैं which I can remove actually. So मैं यहाँ पे अगर लिखूँ वार्निंग्स नहीं बतानी, इंपोर्ट वार्निंग्स, और यहाँ पे वार्निंग को इग्नोर कर दें। सो मैंने इग्नोर कर दिया, आपके पास मॉडल की एक्यूरेसी आ गई and then you can actually see कि आपका किस तरीके से बेस्ट मॉडल आप लेके आ सकते हैं। ऑब्वियसली यहाँ पे अगर आप डिक्शनरी ऑफ पैरामीटर्स सेपरेटली देंगे, सब डिक्शनरी यानी कि नेस्टेड डिक्शनरी, तो ये उसके अंदर भी काम करेगा। सो, यहाँ तक अगर आपको समझ आ रही है दैट्स रियली गुड। अगर आपको अभी भी कोई क्वेश्चन है then you can ask. Obviously जब आप इस असाइनमेंट को रिजॉल्व करेंगे then you will see a big change. So हमारा जो मेन क्वेश्चन है, मेन असाइनमेंट क्या है, मेन असाइनमेंट आपकी ये है, write the complete code on Write the complete code to select the best regressor and classifier for the given data set called diamonds. अगर आपका if you have a high, high end machine, otherwise आप उसका सैंपल ले सकते हैं, और you can use tips data set for regression task and, uh, iris data set for classification task, ठीक है। सो, अगर आपकी मशीन बहुत अच्छी है तो आप यूज़ करेंगे डायमंड का डेटा सेट, और अगर आपकी मशीन जो है वो अच्छी नहीं है या कम स्लो है, यानी कि स्लो है, तो आप ये वाला काम यूज़ करेंगे। तो पहला तो आपकी असाइनमेंट के अंदर ये चीज़ आ जाती है, ये जो मैंने लिखा है यहाँ पे, ठीक है। अगली चीज़ ये है, number 2 is, uh, you have to choose all possible models with their best or possibly, possibly best possible hyperparameters and compare them with each other. Select the best model for given data set. ठीक है। So third one is your code should be complete and explained properly for layman. Each and every step of the code should be commented. ठीक है, प्रॉपरली. अगली चीज ये है जनाब, uh, your code should also save the best model in pickle file. Your, you should also write the code to load the pickle file and use it for prediction in the last snippet. Snippet कहते हैं कोड को, राइट जी, of the code. Submit your assignment to the Discord inbox. आपने डायरेक्टली उस असाइनमेंट को मुझे डिस्कॉर्ड में भेजना है, इनबॉक्स करना है, ताकि वो मैं अच्छे से खुद से देख सकूँ, ठीक है। डिस्कॉर्ड के अंदर मुझे इनबॉक्स करना है। Do not share the लिंक नहीं शेयर करना, डायरेक्ट आपने शेयर नोटबुक मुझे भेजनी है। Do not share the notebook in public channel on our Discord server, right जी। तो इससे क्या होगा, ये बेसिकली आपके लिए मैंने मेन असाइनमेंट सारी की सारी यहाँ पे लिख दी है। अदर देन दैट आपकी जो ऊपर असाइनमेंट मैंने लिखी है वो भी आपने लिखनी है, और नोटबुक आप अपने सिरे से बनाएंगे and then you have to submit that assignment. और इस असाइनमेंट की जो डेडलाइन है, डेडलाइन इसकी है, let me see, deadline, deadline for submission, deadline जो है जनाब आज हमारे पास है ट्वेंटी सेवेंथ दिसंबर, तो आपने इसको सबमिट करवाना है twenty ninth December before nine thirty P M Pakistan time, right. Not late submission will be accepted. और जो खुशकिस्मत लोग होंगे जिनका बहुत अच्छा काम होगा, I will ask them to present that assignment in our Zoom session, जो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे ट्वेंटी नाइन दिसंबर को, यानी कि जुमे वाली शाम को हम उस पर जूम पे मीटिंग करें और जूम की मीटिंग के अंदर हम ये सारी चीज़ें जो हैं वो देखेंगे, ठीक है। ओके, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। और अगर आप डायमंड के डेटा सेट को यूज़ करेंगे तो ये बहुत बड़ा डेटा सेट है, चौवन हज़ार इसके अंदर रोज़ हैं। डायमंड का डेटा सेट काम नहीं करता तो आप रिग्रेशन और क्लासिफिकेशन का टास्क आयरस और टिप्स के डेटा सेट पे कर सकते हैं, जो मैंने पहले आपको बता दिया, राइट जी। ये था जी आज का काम हमारा। यहाँ तक हम अपना लेक्चर जो है उसे रोकते हैं। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। नोटबुक जो है ये अभी आपके सामने मैं फेच कर रहा हूँ, इसको मैं बोल देता हूँ डे, हमारा डे है एटी एट, आज हमारा अट्ठासीवां दिन है, तो ये मैंने फेच कर दिया आपके पास ऑनलाइन। अभी विद इन फ्यू सेकंड्स जो है गिटहब की रैपो के अंदर ये पूरी की पूरी नोटबुक आ चुकी होगी। अगर आपको लगता है नहीं आई तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये ऑलरेडी अवेलेबल है आपके पास। तो अगर आप देखें यहाँ पे जाके ये गिटहब की रैपो का लिंक आपको मिला हुआ है। आप six months of Python and data science आप यहाँ पे जाएंगे, जाने के बाद Machine Learning पे क्लिक करेंगे और डी एटी एट की सारे की सारी नोटबुक्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। ये hyperparameter tuning, best model selection की ये नोटबुक है, ये नाइव बेस की है। और अक्सर औकात लोगों को यहाँ पे मसला आता है कि जी ये रेंडर ही नहीं हो रही, यहाँ पे नोटबुक ना एरर दे रही है। तो भाई मेरे यहाँ पे आप डाउनलोड पे क्लिक करें, यहाँ से आपकी फाइल डाउनलोड हो जाएगी, इसको अपनी पीसी के अंदर ओपन कर लें, सिंपल, राइट। अगर आपके पास ये रेंडर नहीं हो रही तो आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। यहाँ तक जी हमारा आज का काम जो है उसे हम रोकते हैं। अपना ख्याल रखें and I am looking forward to your assignments. इंशाअल्लाह।
हमारी जो मीटिंग होगी वो फ्राइडे इवनिंग को जूम पे होगी। उसकी रीज़न ये है कि जो बेस्ट नोटबुक्स होंगी उनको हम वहाँ पे प्रेजेंट करने का मौका देंगे और जूम का लिंक आपके पास शेयर कर दिया जाएगा। अगर सारे के सारे लोग सबमिट करवाते हैं या most of the people submit their notebooks and work, then it will be good for us to have a Zoom meeting. अपना ख्याल रखें, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।